हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे channel season art and craft में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में लड्डू गोपाल जी के लिए होली स्पेशल ड्रेस बनाऊंगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये बेस रेडी करके रखा हुआ है। सात इंच डायमीटर का बेस है। तो आप जिस भी साइज़ के लड्डू गोपाल जी के लिए बनाना चाहते हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग ये बेस का डायमीटर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये बेस बनाना नहीं आता है तो आप मुझे इस वीडियो के comment सेक्शन में comment करिए, तो मैं अलग से एक बेस की वीडियो भी डाल दूँगी। तो देखिए, जिस तरह के पीसेस मैंने यहाँ पर ये मल्टी कलर में रेडी किए हुए हैं, तो ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बनाना बताऊँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए। तो देखिए, इस तरह से मैं यहाँ पर इनको हॉट ग्लू की हेल्प से वन बाई वन करके ये बेस के ऊपर पेस्ट करूँगी। ये देखिए, मैं यहाँ पर ये थोड़ा एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इन्हें पेस्ट कर रही हूँ। तो इस तरह से हमें ये एक रो कंप्लीट कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पर एक रो कंप्लीट कर ली है। इसी तरह से हम सेकंड रो भी कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सेकंड रो भी मैं इसी तरह से यहाँ पर लगाऊंगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ वीडियो को शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मेरे इंस्टा और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ पर भी मुझे फॉलो करें। तो देखिए, यहाँ पर मैंने सेकंड रो भी कंप्लीट कर ली है। इसके बाद मैं इसमें नेफा लगाऊंगी। नेफा लगाने के लिए मैंने यहाँ पर नेट से एक स्ट्रिप कट की हुई है। इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच से थोड़ी एक्स्ट्रा है। इसको आगे की साइड से इस तरह से फोल्ड करके ये बेस के बैक साइड में हम पेस्ट करेंगे। आप चाहे तो सिलाई करके भी नेफा बना सकते हैं। मैं यहाँ पर हॉट ग्लू की हेल्प से ही बनाऊंगी। बैक साइड में हम इसको पेस्ट कर देंगे इस तरह से, एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। फ्रंट साइड में इसे घुमाकर हम इसके अंदर डोरी अटैच करेंगे और आगे की साइड से भी हम इसे पेस्ट कर देंगे। तो इस तरह से हमारा ये नेफा रेडी हो जाएगा। इसके बाद लगाऊंगी मैं यहाँ पर इसके ऊपर ये मल्टी कलर की लेस नेफे के ऊपर, तो ये भी मैं पेस्ट ही करूँगी। तो इस तरह से हम ये नेफे के ऊपर लेस लगा लेंगे।
तो उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ इस तरह के सिल्वर कलर के स्टोन लगाऊंगी फैब्रिक ग्लू की हेल्प से। तो देखिए ये मैंने यहाँ पर स्टोन्स लगा लिए हैं। तो ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रही है अब ये। तो इसका मैं आपको ये डायमीटर बता देती हूँ। ये देखिए करीब बारह इंच के डायमीटर की बनी है। पाँच छः और सात नंबर के लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। उसके बाद मैं आपको ये जो मैंने ड्रेस के ऊपर पेटल लगाई है वो बनाना बताऊंगी। इसके लिए मैंने यहाँ पर नेट से एक स्क्वायर पीस कट किया हुआ है। इसकी लंबाई और चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है। ये देखिए तरह का हमें एक पीस कट कर लेना है। और ये लिया मैंने नीडल और थ्रेड। तो इस स्क्वायर पीस को हम इस तरह से यहाँ पर फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करने के बाद सेंटर में हम ये सिलाई करेंगे नीडल की हेल्प से और इस तरह से इसको खींचकर ये देखिए इस तरह से खींच लेंगे इसको और यहाँ सेंटर से फोल्ड करेंगे और इसे हमें यहाँ पर अच्छे से नोट लगा देनी है इसमें। तो इस तरह से हमारी ये पेटल रेडी हो गई है। तो इस तरह के मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे बना लिए थे मल्टी कलर में। ये देखिए तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारी ये ड्रेस कंप्लीट हो गई है। आप इसे एक कलर में बना सकते हैं। मैंने ये होली स्पेशल ड्रेस बनाई है तो इसलिए मैंने इसे मल्टी कलर में बनाया है। तो फ्रेंड्स देखिए कितने आसान मेथड से हमने ब्यूटीफुल ड्रेस रेडी की है। तो आप भी इसी तरह से इसे लड्डू गोपाल जी के लिए बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स comment करके बताइएगा कि आपको ये ड्रेस कैसी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे फ्रेंड्स।